कासगंज में बाइक से गिरकर एक महिला की मौत हो गई। हादसे में आरती के दो मासूम बच्चे भी गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आरती की शादी 3 साल पहले दिल्ली से हुई थी और वो बस से कासगंज आई थी। पुलिस ने शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। ललितपुर के चिगलउआ ग्राम स्थित बाजार पावर प्लांट में मजदूरों की समस्याएं बढ़ गई हैं। 4 साल से न्यूनतम मजदूरी से कम पारिश्रमिक पर काम कर रहे मजदूरों ने जब वेतन बढ़ाने की मांग की तो उन्हें काम से निकाल दिया गया। अब सैकड़ों मजदूर जिलाधिकारी के पास जाकर वेतन वृद्धि की मांग कर रहे हैं। कानपुर में सीसामऊ विधानसभा क्षेत्र की सीट को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बड़ी जनसभा को संबोधित किया और विकास का दावा किया। हालांकि कानपुर की सड़कों पर जलभराव की समस्या पुरानी है और ये हालात आज भी जस के तस हैं। भाजपा सरकार ने कई दावे किए थे लेकिन वो फेल नजर आ रहे हैं। ब्रह्मनगर चौराहे पर जलभराव की समस्या को लेकर भाजपा के पार्षदों ने प्रदर्शन किया और खुद नाले की सफाई के लिए उतरे।
ये हमारा प्रेमनगर चौराहा है। ये एक बार हमारे यहाँ बगल में सहयोगी पार्षद हैं माननीय पवन गुप्ता जी, जो वार्ड 37 लगता है, ये हमारा वार्ड 5 लगता है। जब मैं चुनाव लड़ने आया तो दसियों साल पुरानी ये समस्या को जनता ने मुझको बताया कि पार्षद जी दसियों साल से ये समस्या बहुत जटिल है। हमने उनको आश्वासन दिया। मैंने जीतने के बाद दसियों बार सारे अधिकारियों को, माननीय महापौर जी को, सभी को ये प्रार्थना पत्र दिया, लेकिन आज तक किसी अधिकारियों ने न इसको देखा, न समस्या का समाधान किया। आज जनता ने मुझे और मेरे सहयोगी पार्षद को जब फोन करके गालियां तक दी कि मैंने तुम्हें इसलिए वोट दिया था, तब मुझे आज मजबूर होकर स्वयं अपने हाथों से गली पीठ और नालियों को साफ करने का प्रयास करना पड़ा।
फिरोजाबाद के टूंडला में 9वीं की छात्रा श्वेता ने खंड विकास कार्यालय में जन्म प्रमाण पत्र बनवाने के लिए डॉक्यूमेंट्स दिए और पैसे भी दिए। जब वो कुछ दिन बाद अपना प्रमाण पत्र लेने पहुंची तो सचिव ने कहा कि उनके डॉक्यूमेंट नहीं मिले हैं। इससे श्वेता कार्यालय परिसर में ही रोने लगी और मीडिया के सामने अपनी सारी परेशानियां शेयर की।
बोलो।
प्रमाण पत्र बनवाने आई थी मैं, और उनने पैसे ठग लिए और उनने आंटी को तो पता नहीं कि इनको मत दो, अपने काम में लगी बस, इनको तो बस अपने अपने फायदा दिखता है, किसी का फायदा नहीं है।
हाँ। किन आंटी ने ले लिए?
उन आंटी ने उनको तो पता क्या ही थी, तुमने गलत आदमी के हाथ में कागज दे दिए, और मुझे क्या पता कौन गलत है कौन अच्छा है।
कानपुर के चकेरी थाना क्षेत्र में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें 2 बदमाश घायल हो गए। ये बदमाश रिटायर्ड एसडीएम की पत्नी की चैन लूट में वांछित थे और सीसीटीवी फुटेज की मदद से उनकी पहचान की गई। मुठभेड़ के दौरान दोनों बदमाशों के पैर में गोली लगी है। झांसी के चिरगांव थाना क्षेत्र के ग्राम महेवा खेरा में एक युवक अनिल अहिरवार नदी में नहाते समय फिसलकर डूब गया। उसके दोस्त राघवेंद्र ने बचाने की कोशिश की लेकिन नहीं बचा पाया तो उसने शोर मचाया। ग्रामवासी और पुलिस ने शव की खोजबीन की। गोताखोरों की मदद से शव को निकाला गया और पुलिस ने पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा।
उन्नाव के बारासगवर थाना क्षेत्र में एक भीषण धमाका हुआ, जिसमें 2 मंजिला इमारत पूरी तरह से ढह गई। धमाका इतना शक्तिशाली था कि आसपास की कई इमारतों को भी नुकसान पहुंचा। स्थानीय लोगों के मुताबिक इमारत में अवैध तरीके से पटाखों का निर्माण किया जा रहा था। सहारनपुर में प्रार्थी बासिफ उर्फ हुमा किन्नर ने एसएसपी से शिकायत की है कि 27 अगस्त 2024 को ग्राम समसपुर में बधाई मांगते समय कुछ लोगों ने उनके साथ मारपीट की। आरोप है कि पुलिस के पहुंचने के बावजूद आरोपियों ने प्रार्थी के साथ बदसलूकी की और पुलिस ने भी उनकी कोई मदद नहीं की। प्रार्थी ने आरोप लगाया कि पुलिस ने आरोपियों का समर्थन किया और उन्हें न्याय नहीं मिला। तो एक बार फिर से प्रार्थी ने एसएसपी को प्रार्थना पत्र देकर ठोस कार्रवाई की मांग की है।
उसके बाद में ये रूपा मुझे टॉर्चर पे टॉर्चर कर रही है कि ये मेरा क्षेत्र है छुटमलपुर बिहारीगढ़, आप इसमें बधाई नहीं मांगोगे। हालांकि मैं मीडिया में आना नहीं चाहती थी, पर मजबूर होकर के मुझे मीडिया में आना पड़ा है। अब जैसे ये मेरे ऊपर एलिगेशन पे एलिगेशन लगा रही है मीडिया के अंदर आकर के, झूठा सच्चा लोगों के अंदर इसने मेरी बहुत ज़्यादा छवि खराब कर दी है। कोई किन्नर का, किसी भी किन्नर का कोई एरिया पर्टिकुलर नहीं होता है, जिसके खिलाफ मैंने हाई कोर्ट रिट दायर की थी और उस रिट दायर में जो है ना मुझे हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया कि आप बधाई मांग सकते हो। ये मेरे हाई कोर्ट के ऑर्डर है, इसमें मुझे प्रोटेक्शन भी दी गई है, फुल प्रोटेक्शन है। अगर मेरे ऊपर हमला होता है, जैसे वो मेरे ऊपर हमला करते हैं, तो मुझे जो है ना पुलिस प्रोटेक्शन दी जाती, पर अभी तक के मुझे कोई पुलिस प्रोटेक्शन नहीं दी गई है।
हरदोई में एक पुलिस जीप अनियंत्रित होकर तालाब में गिर गई, जिसमें एक महिला कांस्टेबल की मौत हो गई और 3 अन्य पुलिसकर्मी घायल हो गए। स्थानीय लोगों ने अदम्य साहस दिखाते हुए सभी को तालाब से बाहर निकाला। इलाज के दौरान महिला कांस्टेबल की मौत हो गई। एसपी नीरज कुमार जादौन ने स्थायी नायकों मुजीब अंसारी, मोहम्मद अबरार, चंदन प्रसाद, अमित कुमार और मुमताज को सम्मानित किया और उनकी बहादुरी की सराहना की। मावरानी कोतवाली पुलिस ने आज जीत हार की बाजी लगाते हुए एक दर्जन जुआरियों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने मौके से 12 ताश की गड्डी और 2,51,000 रुपए की नकदी बरामद की। गिरफ्तार किए गए जुआरियों के खिलाफ जुआ अधिनियम के तहत कार्रवाई भी की गई है। आजमगढ़ की सगड़ी तहसील के अलीपुर गांव में सरकारी पोखरी पर बने 2 पक्के मकानों को नायब तहसीलदार ने बुलडोजर से ढा दिया। 2017 में न्यायालय ने बेदखली का आदेश दिया था, लेकिन अतिक्रमण नहीं हटाया गया। 5 अगस्त 2024 को नोटिस जारी करने के बावजूद कार्रवाई न होने पर प्रशासन ने अतिक्रमण को हटाने के लिए बुलडोजर का इस्तेमाल किया।
ये राजस्व ग्राम अल्लीपुर है, जिसमें आज बेदखली की कार्रवाई संपादित की गई है। इसके लिए नायब तहसीलदार अजमतगढ़ और पुलिस की टीम गई थी मौके पर। ये जो ग्राम अल्लीपुर है उसमें पोखरी गाटा संख्या 14 है, जिसपे शकील अहमद और समीम पुत्र अब्दुल हई, इनके द्वारा 3 कोठरी और एक कटरैन डालकर पोखरी पर कब्जा किया गया था, जिसके संबंध में तहसीलदार न्यायालय द्वारा और एक आदेश तहसीलदार न्यायालय से पारित किया गया था और आज कई दिन से प्रयास में थे। आज पर्याप्त पुलिस बल की उपस्थिति में इसको बेदखली का जो आदेश था उसके मौके पर अनुपालन कराया गया।
हरिद्वार जिलाधिकारी धीरज सिंह गर्ब्याल ने विकास भवन में जिला योजना और 20 सूत्री कार्यक्रम की प्रगति की समीक्षा की। उन्होंने सभी विभागों से बजट और व्यय की स्थिति की जानकारी ली और शेष काम को जल्द ही पूरा करने के भी निर्देश दिए। हरिद्वार में खड़खड़ी और कनखल शमशान घाटों पर अब विद्युत शवदाह गृह शुरू किए जाएंगे। डीएम धीराज सिंह गर्ब्याल ने खड़खड़ी शमशान घाट का निरीक्षण कर नगर निगम को इसे चालू करने का निर्देश दिया। इससे लकड़ी की खपत कम होगी और अंतिम संस्कार में समय भी घटेगा।
शवदाह बना है, विद्युत शवदाह, लेकिन किसी कारणवश वो नहीं चल पा रहा, क्योंकि विद्युत शवदाह को बने हुए काफ़ी समय हो गया है, तो उसको ठीक करने की ज़रूरत है। और खड़खड़ी शमशान घाट के जो मेंबर्स हैं, उनकी जो सोसाइटी हमारी बनी है, उन लोगों से मेरी बात भी हुई है। तो हम लोगों ने उनको ये कहा कि आप अपना एस्टिमेट वगैरह सबमिट कर दीजिए, तो हम लोग नगर निगम के माध्यम से उसको ठीक करेंगे और उसको संचालित करेंगे।
पौड़ी जिले के यमकेश्वर विधानसभा क्षेत्र के द्वारीखाल में भाजपा के सदस्यता अभियान की बैठक सरस्वती विद्या मंदिर चेलूसेड़ में हुई। मंडल अध्यक्ष सुखपाल सिंह नेगी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में भाजपा सदस्यों ने अभियान की सफलता के लिए प्रेरित किया। मंडल प्रभारी अनीता गौड़ और उपाध्यक्ष मनमोहन सिंह ने सभी से जुड़ने की अपील की। जिलाधिकारी धीराज सिंह गर्ब्याल की अध्यक्षता में जिला गंगा संरक्षण समिति की 92वीं बैठक में कस्साबान नाले में आपत्तिजनक सामग्री डालने के मामले पर चर्चा की गई। 4 सदस्यीय कमेटी गठित की गई जो एक सप्ताह में रिपोर्ट पेश करेगी।
कि जो स्लॉटरिंग की शिकायतें हम लोग को मिलती हैं, तो उसमें इस बार भी वो शिकायत मिली थी और पिछले बार भी शिकायत मिली थी, तो हमारे नगर निगम की टीम वगैरह लगातार जारी है और जितने भी अवैध रूप से संचालित हो रहे हैं बूचड़खाने हैं या जहाँ पर भी ये चीज़ कार्रवाई हो रही है, तो उसमें लगातार हमारी टीमें जा रही हैं। तो नगर निगम से टीम गई भी थी और काफ़ी लोग का चालान भी हुआ है। कि अगर हमने ये भी कहा है कि अगर भविष्य में दोबारा अगर वही व्यक्ति रिपीट करता है तो उसमें चालान की धनराशि इसको बढ़ाई जाए।
हरिद्वार में उप परिवहन आयुक्त राजीव बेहरा ने नए ऑटोमेटेड ड्राइवर टेस्टिंग ट्रैक का निरीक्षण किया। ये ट्रैक सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के उद्देश्य से बनाया गया है, जहां आवेदक अपनी ड्राइविंग क्षमताओं को प्रमाणित कर सकेंगे। सरकार ने तय किया है कि अब बिना क्षमता साबित किए कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं मिलेगा। सभी आरटीओ और एआरटीओ कार्यालय में ऐसे ट्रैक स्थापित किए जाएंगे।
जो हमारा ऑटोमेटिक ड्राइविंग ट्रैक हम बना रहे हैं, उसका हमारा मेन उद्देश्य है कि जितने भी लोगों को हम लाइसेंस जारी करते हैं उसमें दक्ष चालक हमको प्राप्त हो सके।
और दक्ष चालक रहेंगे तो जितनी सड़क दुर्घटनाएं हैं उन पर रोकथाम हो सकेगी। इसलिए हरिद्वार में एक ड्राइविंग ट्रैक हम बना रहे हैं। इसकी जो आधारभूत चीज़ें हैं वो तो परिवहन विभाग ने बनाई है, लेकिन इसका तकनीकी जो सहयोग है वो आपकी मारुति ने दिया है। तो मारुति ने इसको पूरा बना दिया है। अब ये चालू होने के लिए तैयार है या इसमें कुछ कमियां रह गई हैं, इसके लिए निरीक्षण के लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं।
भदोही जिले के औराई थाना क्षेत्र में एक स्कूली मैजिक वाहन रेलवे ट्रैक अंडरब्रिज के पास पलट गई। वाहन में 9 बच्चे सवार थे, जिनमें से 2 को गंभीर चोटें आई। घायल बच्चों को तत्काल CHC में इलाज के लिए भेजा गया।
कल गाड़ी लेकर जा रहे थे, बच्चे बैठे थे सब। और वहाँ पहुँचे, अब पता नहीं कहाँ गड्ढा था, उसमें गाड़ी को कर दिया, गाड़ी नहीं निकल पाई। सब बच्चे को निकाले, ट्रैक्टर बुलाए, फिर गाड़ी निकली।
हरदोई के पिहानी थाना क्षेत्र में 20,000 रुपए की चुनौती के मामले में एसपी नीरज कुमार जादौन ने मानवता की मिसाल पेश की है। पीड़ित विपिन बिहारी गुप्ता ने एसपी से गुहार लगाई, जिसमें आरोपी छात्र को क्षमादान देने की अपील की। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर आरोपी की पहचान एक प्रतिष्ठित विद्यालय के निर्धन छात्र के रूप में की है, जो गैबलिंग ऐप में फंसकर पैसे हार गया था। छात्र ने एसपी के सामने मेहनत से पढ़ाई करने और जिले का नाम रोशन करने का प्रण लिया।
कल दिनांक 28 अगस्त को पिहानी थाना क्षेत्र में विपिन बिहारी गुप्ता के साथ एक लड़के ने छिनैती की थी। इनके 20,000 रुपये छीन लिए थे जब वो बैंक से वापस आ रहे थे। इस संबंध में पिहानी थाने पर सुसंगत धाराओं में अभियोग दर्ज किया गया था। इस लड़के की शिनाख्त एक छात्र के रूप में हुई थी जो कि एक प्रतिष्ठित विद्यालय का छात्र है।
आजमगढ़ में सिंधारी थाना क्षेत्र के नरोली मोहल्ले में जन्माष्टमी पर प्रतिमाओं के विसर्जन यात्रा के दौरान बवाल हो गया। चौहान बस्ती और सोनकर बस्ती के लोगों द्वारा स्थापित प्रतिमाओं की यात्रा में डीजे पर अश्लील भोजपुरी गाने बजने लगे, जिसमें दो पक्षों में मारपीट और पथराव हुआ। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले को शांत कराया और घायलों को अस्पताल भेजा। मुजफ्फरनगर में प्रतिष्ठित सर्जन डॉक्टर विकास पवार पर एक किशोरी मरीज के साथ छेड़छाड़ का गंभीर आरोप लगाया है। बताया जा रहा है डॉक्टर पवार ने किशोरी की पथरी का ऑपरेशन किया था और ऑपरेशन के बाद वार्ड में छेड़छाड़ की। किशोरी की हालत बिगड़ने पर उसे मेरठ रेफर किया गया। हालात में सुधार के बाद किशोरी ने परिजनों को मामले की जानकारी दी। नई मंडी कोतवाली पुलिस ने शिकायत के आधार पर डॉक्टर विकास पवार के खिलाफ पोक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया है।
थाना क्षेत्र नई मंडी के सरस्वती विहार की एक वादिया द्वारा थाना नई मंडी पर ये सूचना दी गई कि उसकी नाबालिग पुत्री का भोपा रोड स्थित एक क्लिनिक में इलाज के दौरान डॉक्टर के द्वारा छेड़खानी की गई। इस सूचना पर थाना पुलिस द्वारा मुकदमा पंजीकृत किया गया है और इसमें विवेचना <clears throat> ग्रहण की गई है। इसमें विवेचना के दौरान जो भी तथ्य प्रकाश में आएंगे वहाँ पे निरीक्षण, घटनास्थल, सीसीटीवी फुटेज सभी का डिटेल में अवलोकन किया जाएगा।